दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड कक्षा नौवीं फाइनल परीक्षा का रिजल्ट घोषित। झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा आयोजित की जाने वाली नौवीं कक्षा की परीक्षा में भाग लेने वाले छात्रों के लिए बड़ी खबर सामने आई है। काउंसिल जी हां जैक द्वारा इस परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। इस परीक्षा में जिन भी छात्रों ने भाग लिया है वे आधिकारिक website JAC results dot com पर जाकर अपना रिजल्ट्स देख सकते हैं। फसल राहत योजना में झारखंड का गढ़वा जिला सबसे आगे। झारखंड में उत्पन्न सुखाड़ की स्थिति को देखते हुए राज्य सरकार द्वारा झारखंड फसल राहत योजना चलाने का ऐलान किया है। इसके तहत झारखंड सरकार ने सभी जिलों को किसानों का निबंधन कराने का निर्देश दिया है, ताकि किसानों को समय जहां ताकि किसानों को फसल राहत योजना का फायदा मिल सके। किसानों के निबंधन के मामले में झारखंड के गढ़वा जिला पूरे झारखंड में पहले नंबर पर है। बता दें कि विगत 17 अगस्त तक प्राप्त आंकड़े के अनुसार गढ़वा जिले में कुल एक लाख दस हजार पाँच सौ सड़सठ किसानों का निबंधन हुआ है। विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता हैं पीएम नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर दुनिया के सबसे पॉपुलर नेताओं की सूची में टॉप पर बरकरार हैं। विश्व के शीर्ष नेताओं के बीच कराए गए एक सर्वे में यह खुलासा हुआ है। ग्लोबल रेटिंग में आज भी दुनिया में नरेंद्र मोदी सबसे पॉपुलर हैं। मॉर्निंग कंसल्ट सर्वे के अनुसार दुनिया में सबसे अधिक 75% लोगों की पसंद के साथ नरेंद्र मोदी एक बार फिर वैश्विक रेटिंग में शीर्ष पर काबिज हैं। झारखंड में नई नियमावली के तहत जल्द होगी पचास हजार शिक्षकों की भर्ती। झारखंड में पचास हजार सहायक आचार्यों की नियुक्ति का रास्ता क्लियर हो गया है। पिछले दिनों कैबिनेट की बैठक में प्राइमरी विद्यालयों के इंटर प्रशिक्षित सहायक आचार्य के 20,825 पद और स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य के 29,175 पद की स्वीकृति दिए जाने के बाद शिक्षा विभाग जल्द ही नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने के लिए झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को अधियाचना भेजने की तैयारी कर रही है। खबरों के अनुसार जल्द ही स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को नियुक्ति का विज्ञापन निकालने के लिए अधियाचना भेजेगा। कम बारिश के कारण यूपी, बिहार और झारखंड में सूखे का संकट। इस साल बरसात के तीन महीने बीत गए पर पूर्वी राज्यों में एक दिन भी ढंग की वर्षा नहीं हुई है। पूर्वी राज्य अर्थात बिहार, उत्तर प्रदेश और झारखंड में इसका असर धान की खेती पर पड़ा है। धान की रोपाई कम होने से इसका असर धान की पैदावार पर होगा, क्योंकि यही तीनों राज्य देश में धान के पैदावार वाले मुख्य राज्य हैं। वर्षा की कमी के कारण से होने वाले संकट का मुकाबला करने के लिए किसानों को मक्का, अरहर व दूसरे मोटे अनाज लगाने की सलाह दी जा रही है। धान की फसल में कमी को मोटे अनाज की पैदावार से कुछ सीमा तक थामा जा सकता है।
सुप्रीम कोर्ट की कार्यवाही की पहली बार हुई लाइव स्ट्रीमिंग। सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई के लिए लाइव स्ट्रीमिंग की सिफारिश करने के तीन साल से अधिक समय के बाद शुक्रवार को इतिहास में पहली बार सुप्रीम कोर्ट की कार्यवाही का सीधा प्रसारण किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने एक नोटिस में कहा, कृपया ध्यान दें कि भारत के माननीय मुख्य न्यायाधीश के सेवानिवृत्ति की पूर्व संध्या पर माननीय मुख्य न्यायाधीश की अदालत की कार्यवाही यानी समारोह पीठ 26 अगस्त 2022 सुबह साढ़े दस बजे की कार्यवाही एनआईसी के वेबकास्ट पोर्टल के माध्यम से लाइव स्ट्रीम किया जाएगा। शीर्ष अदालत द्वारा जारी इस नोटिस में एक लिंक भी शेयर किया गया और लिखा कि उपरोक्त लिंक को सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट से भी एक्सेस किया जा सकता है। निर्वाचन आयोग अब झारखंड विधानसभा अध्यक्ष को भेजेगा राज्यपाल का आदेश। भारत निर्वाचन आयोग अब इस जवाब को झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो के पास भेजेगा। इसके बाद विधानसभा अध्यक्ष राज्यपाल के आदेश से मुख्यमंत्री hemant soren को अवगत कराएँगे। आदेश के अनुरूप कार्यवाही के लिए कदम भी उठाएँगे। हालाँकि अभी तक झारखंड राजभवन की ओर से इस बारे में कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। सेवानिवृत्त हुए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एनवी रमन्ना। देश के 48वें चीफ जस्टिस नुतालापति वेंकट रमन्ना आज शुक्रवार को अपने पद से सेवानिवृत्त हो गए। जस्टिस रमन्ना का सुप्रीम कोर्ट जज के रूप में कार्यकाल आठ साल से अधिक का रहा। चीफ जस्टिस के पद पर वह लगभग 16 महीने तक रहे। सौम्य स्वभाव के जस्टिस रमन्ना की पहचान कड़े फैसले लेने वाले एक जज के रूप में रही। उन्होंने पेगासस जासूसी मामले में सरकार की आपत्ति के बावजूद जाँच के लिए कमेटी बनाई। उनकी अध्यक्षता वाली बेंच की सख्ती के बाद लखीमपुर मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा की गिरफ्तारी हुई। चीफ जस्टिस रहते हुए सुप्रीम कोर्ट में जजों के खाली पदों को भरने के लिए भी काफ़ी एक्टिव रहे। उनकी कोशिशों के चलते 31 अगस्त 2021 को सुप्रीम कोर्ट में एक साथ नौ जजों ने शपथ ली। बड़ी खबर है, यूजीसी ने 21 विश्वविद्यालयों को घोषित किया फर्जी। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी ने 21 विश्वविद्यालयों को फर्जी घोषित किया है, जो डिग्री प्रदान नहीं कर सकते हैं। इसमें सबसे अधिक फर्जी विश्वविद्यालय दिल्ली और उसके बाद उत्तर प्रदेश में है। यूजीसी द्वारा फर्जी विश्वविद्यालयों के बारे में जारी सार्वजनिक सूचना में कहा गया है कि छात्रों एवं जनसाधारण को सूचित किया जाता है कि देश के विभिन्न भागों में 21 स्वतः अभिकल्पित गैर मान्यता प्राप्त संस्थान कार्यरत हैं, जो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग अधिनियमन 1956 का उल्लंघन कर रहे हैं।
इनमें सबसे अधिक दिल्ली में आठ, उत्तर प्रदेश में चार, पश्चिम बंगाल एवं ओडिशा में दो दो और कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, पुडुचेरी और आंध्र प्रदेश में एक एक फर्जी विश्वविद्यालय हैं। सार्वजनिक सूचना के अनुसार विश्वविद्यालय अनुदान आयोग अधिनियम 1956 के अनुच्छेद 22 वन के अनुसार केंद्रीय राज्य प्रांतीय अधिनियम के तहत स्थापित विश्वविद्यालय अथवा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अनुच्छेद तीन के तहत स्थापित मानद विश्वविद्यालय ही उपाधि प्रदान कर सकते हैं। अब बिना अनुमति के अपने छत पर लगवा सकते हैं मोबाइल टावर। टेलीकॉम कंपनियों को अब किसी भी प्राइवेट प्रॉपर्टी पर मोबाइल टावर लगाने के लिए संबंधित अथॉरिटी से मंजूरी लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सरकार ने इस मामले में हाल ही में मार्ग के अधिकार के नियम को नोटिफाई किया है। सरकार ने खासतौर पर 5G service के इम्प्लीमेंटेशन को आसान बनाने के लिए ये कदम उठाया है। सरकार ने छोटे मोबाइल, रेडियो एंटीना या बिजली के खंभे लगाने और फुट ओवरब्रिज आदि का इस्तेमाल करने के लिए शुल्क के साथ नियमों की सूचना जारी की है। 17 अगस्त के एक नोटिफिकेशन में कहा गया था, जिस कंपनी के पास लाइसेंस है और वो किसी प्राइवेट संपत्ति के ऊपर टेलीग्राफ इंफ्रास्ट्रक्चर के बुनियादी ढांचे का निर्माण करती है तो इसके लिए उसे उपयुक्त प्राधिकरण से किसी अनुमति की जरूरत नहीं होगी। हालाँकि टेलीकॉम कंपनियों को टेलीग्राफ इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण के बारे में लिखित में जानकारी प्राधिकरण को देनी होगी। जल्द जारी होगा झारखंड बोर्ड कक्षा आठवीं का रिजल्ट। झारखंड एकेडमी काउंसिल यानी जैक बोर्ड आठवीं का रिजल्ट जारी करने वाला है। खबरों को माने तो जल्द ही परीक्षाओं का परिणाम जारी होने की संभावना है। रिजल्ट, जी हाँ, परीक्षा का रिजल्ट आधिकारिक website jac dot Jharkhand dot G O V dot I N पर जाकर देख सकते हैं। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने कक्षा आठ की परीक्षा जून और जुलाई में आयोजित कराई थी। कक्षा आठवीं का रिजल्ट चेक करने के लिए उम्मीदवार को वेबसाइट पर अपना रोल नंबर और नाम दर्ज करना होगा। रोल नंबर आपके प्रवेश पत्र पर छपा हुआ है। जैक आठवीं का रिजल्ट ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड में जारी किया जाएगा। देश में पिछले 24 घंटे में सामने आए कोरोना के 10,000 से अधिक मामले। देश में कोरोना के नए मामलों में कमी देखी जा रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटे में भारत में दस हज़ार दो सौ छप्पन नए कोरोना के मामले दर्ज किए गए हैं। इसी के साथ भारत में कुल सक्रिय मामलों की संख्या नब्बे हज़ार सात सौ सात हो गई है। वहीं पिछले 24 घंटे में इस बीमारी से मरने वालों की संख्या अड़सठ रही और इस बीमारी से रिकवर होने वालों की संख्या तेरह हज़ार पाँच सौ।
रही। देश में रिकवरी दर अंठानवे दशमलव छः एक प्रतिशत दर्ज की गई और अब इस तक, जी हाँ, अब तक इस बीमारी से रिकवर होने वालों की संख्या चार करोड़ सैंतीस सैंतीस लाख सत्तर हज़ार नौ सौ तेरह हो गई है। पिछले 24 घंटे में चार लाख बाईस हज़ार तीन सौ बाईस से अधिक लोगों की कोरोना टेस्टिंग हुई है। इसी के साथ देश में अब तक अट्ठासी दशमलव चार तीन करोड़ लोगों की जांच की गई है। देश में डेली पॉजिटिव दर दो दशमलव चार तीन प्रतिशत और वीकली पॉजिटिव रेट तीन दशमलव शून्य दो प्रतिशत दर्ज की गई। भारत में टीकाकरण अभियान तेजी से लागू है। शुक्रवार की सुबह तक भारत में कोविड 19 टीका लेने वालों की संख्या 211.13 करोड़ से अधिक होगी। देश में 12 अक्टूबर तक सस्ती 5G सेवाएं होंगी शुरू। सरकार ने गुरुवार को कहा कि उससे उम्मीद है कि देश में 12 अक्टूबर तक 5G सेवाएं शुरू हो जाएंगी और केंद्र यह सुनिश्चित करेगा कि उपभोक्ताओं के लिए कीमतें सस्ती हों। केंद्रीय IT मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि इंस्टॉलेशन की जा रही है और दूरसंचार संचालन 5G सेवाओं के निर्बाध रोलआउट में व्यस्त है। मंत्री ने कहा कि सरकार यह सुनिश्चित करेगी कि 5G योजनाएं जनता के लिए सस्ती रहें। सरकार ने गतिशक्ति संचार पोर्टल पर 5G कार्य अधिकार आवेदन पत्र के शुभारंभ के साथ साथ the Indian telegraph right of way नियम 2022 भी पेश किया। Indian telegraph right of way नियम 2022 उद्योग को डिजिटल बुनियादी ढांचे के तेजी से प्रसार, छोटे सेल, एरियल फाइबर और स्ट्रीट फर्नीचर की तैनाती में मदद करेगा। 5G network की आसान और सुचारू तैनाती के लिए छोटे सेल, बिजली के खंभे, स्ट्रीट फर्नीचर तक पहुंच आदि का प्रावधान है। 5G सेवाओं को चरणबद्ध तरीके से शुरू किया जाएगा और प्रथम चरण के दौरान तेरह शहरों को 5G internet सेवाएं मिलेंगी। ये शहर होंगे अहमदाबाद, बेंगलुरु, चंडीगढ़, चेन्नई, दिल्ली, गांधीनगर, गुरुग्राम, हैदराबाद, जामनगर, kolkata, लखनऊ, मुंबई और पुणे शामिल हैं। देश में टोल टैक्स वसूलने का बदला तरीका। भारत में सड़क पर लगने वाले टैक्स को वसूलने का तरीका काफ़ी बदल चुका है। पहले टोल से टैक्स के पैसे लिए जाते थे, लेकिन अब यह बैंक खाते से ऑटोमेटिक कटने शुरू हो गए हैं। दरअसल अब हाईवे पर टोल की व्यवस्था फास्टैग के जरिए कर दी गई है, जो गाड़ी के आगे लगा होता है और उससे स्कैन होने के टोल गेट पर टैक्स जमा हो जाता है। लेकिन अब बात हो रही है जल्द ही हाईवे से टोल को भी हटा दिया जाएगा और टैक्स वसूलने की नई व्यवस्था लाई जाएगी।